नमस्ते, मैं हूं Sachin Goyal और आपका स्वागत करता हूं लोक कल्याण के लिए चलाए जा रहे इस कार्यक्रम में।
क्या आप आर्थराइटिस यानी गठिया के दर्द से परेशान हैं? क्या आपने हर उपाय कर लिया है लेकिन दर्द खत्म नहीं हो रहा है? तो अभी आज से ही शुरू कर दें ये रामबाण उपाय। मैं कह रहा हूँ खत्म हो जाएगी आर्थराइटिस, कोई दर्द नहीं रहेगा। ayurveda का अचूक उपाय है नुस्खा आर्थराइटिस के लिए। आर्थराइटिस या गठिया के लिए आपको अजवाइन का यूज करना है। जी हाँ दोस्तों, वही अजवाइन जिसे रसोई में मसाले में काम में लेते हैं, अगर उसके पाउडर का यूज़ किया जाए तो ये गठिया को जड़ से ख़त्म कर देती है। अजवाइन का पाउडर बनाने के लिए आप 100 ग्राम अजवाइन को एक छोटी कढ़ाई में थोड़ी सी देर सेक लीजिए। सेकते हुए जब अजवाइन की खुशबू आने लगे तो गैस बंद कर दीजिए और ठंडा होने दीजिए। अब आप इस सिकी हुई अजवाइन को मिक्सी में डालकर पीस लीजिए ताकि इसका पाउडर बन जाए। आजकल बाजार में अजवाइन का बना बनाया रेडीमेड पाउडर भी मिलने लगा है। आप चाहें तो खुद पाउडर बनाने के बजाय रेडीमेड पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अजवाइन के इस पाउडर की एक चम्मच ले लीजिए। इसमें चुटकी भर सेंधा नमक मिला लीजिए। इसे आपको रोज़ाना सुबह खाली पेट हल्के गर्म पानी के साथ खाना है। रोज़ाना इसे खाने से एक हफ्ते के अंदर ही गठिया के कारण जाम हुए जॉइंट्स खुलने लगते हैं। जोड़ों में होने वाले दर्द में काफ़ी कमी आ जाती है। एक महीने तक लगातार इसे लेते रहने से हमने देखा है कि आर्थराइटिस की दवाएं छूट जाती हैं। लगातार इसे लेना चालू रखना चाहिए। ये गठिया को जड़ से ख़त्म कर देता है। अगर आपका बीपी हाई रहता हो या शरीर में गर्मी बहुत हो तो फिर आप इस रेमेडी को यूज़ नहीं करें, क्योंकि अजवाइन गर्म होता है। अजवाइन की यही गर्मी और उसमें मौजूद खास तत्व बॉडी में वायु का फ्लो और खून का फ्लो ठीक करते हैं। ये पाचन तंत्र को ठीक करते हैं, जिससे बॉडी में वायु बनना बंद होती है। वायु दूषित नहीं होती। वायु का बैलेंस बॉडी में बना रहता है और ये जॉइंट्स में जाकर रुकती नहीं है। साथ ही ये जोड़ों की सूजन को भी खत्म कर देता है। इस तरह एक छोटी सी अजवाइन इतने सारे काम करती है और गठिया जैसी खतरनाक बीमारी से छुटकारा दिला देती है। आर्थराइटिस होने पर खाने पीने में बहुत ध्यान रखना चाहिए। खट्टी चीज़ें, वायु बढ़ाने वाली चीज़ें जैसे चावल, बेसन वगैरह नहीं खाने चाहिए। अंकुरित अनाज यानी स्प्राउट्स खाने चाहिए। गर्म पानी से जोड़ों पर सेक करना चाहिए। जोड़ों को हल्के गर्म पानी में 15-20 मिनट डुबोकर भी रखना चाहिए। पानी जोड़ों की सूजन को बाहर खींच लेता है और जोड़ों के दर्द में तुरंत आराम आता है। इससे जोड़ों की सूजन और दर्द बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। आर्थराइटिस हो जाए तो आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, क्योंकि ayurveda और नेचुरोपैथी में इस बीमारी के लिए हजारों कारगर उपचार बताए गए हैं। उन्हीं में से एक उपचार आज मैंने आपको बताया है। इसे यूज़ कीजिए और साथ में सावधानियां फॉलो कीजिए, आर्थराइटिस ठीक हो जाएगा।
आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे और health tips देखते रहने के लिए Sachin Goyal चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।